उत्तर प्रदेश के उपमुखी मंतरी केशव प्रसाद मौर ने सिराथुप सीट से नामंकन कर दिया है। नॉमिनेशन के दोरान केशव प्रसाद मौर के साथ बीजेपी विधायक शीतला प्रसाद पठेल भी मौजुद रहे। नॉमिनेशन के बाद केशव प्रिसाद मौर ने विक्टरी साइन दिखाया। वही नामंकन दाखिल करने से पहले डेपूटी सीम केशव प्रिसाद मौर ने शीतला मंदिर में परिवार सहे तर्शन पूजन किया। मंदिर में माता का आशिरवाद लेने के बाद मौर नामंकन के लिए निकले थे इस दोरान बीजेपी वर्करों में जबर्दस्त उत्साहा देखा गया केशब प्रशाद मौरे का बीजेपी वर्करों ने ढोल नगाड़े के साथ च्वागत किया वहीं महिलाओं ने फूल की बरसाद कर केशब प्रिसाद मौरे के प्रती समर्थन जताया इस मौके पर केशव प्रिसाद मौरे ने सिराथू के साथ अपने पुराने संबंधों का जिक्र किया, उन्होंने कहा कि सिराथू उनकी जन्मभूमी के साथ कर्मभूमी भी रही है। मौरे सिराथू में अपनी जीत को लेकर आश्वस्त नजर आए। सिराथू की पुल देवी मा सीतला के चड़ों में पुडाम करके, पूजा अर्चना करके, आज एक बार फिर से दस वरसों के बाद, सिराथू बिधान सबाद छेतर से मेरे पार्टी के नेतरत ने मेरे मानी प्रधान मंत्री स्री नरेद मोदी जी ने, मेरे राश्टी अद्यच मानी जेपी नध्धा जी ने और संपूर्ण राष्टी और प्रदेश नेतिन ने मेरी जन्म भूमी को मेरी कर्म भूमी बना करके मुझे सेवा करने का निर्देश दिया है और इसे मैं अपना सौभा के मानता हूँ सिराथू विधान सबाद छेत्र का प्रतेक परिवार मेरे परिवार जैसा है सिराथू विधान सबाद छेत्र की सेवा करना या मेरा सौभा के जब से आउसर मिला है प्रियास किया हूँ कि सिराथू छेत्र का सरवांगिर विकास हो और मैं सिराथू के लोगों को यही भरोसा दिया हूँ और दे भी रहा हूँ कि सिराथू के इस बेटे के कारण से कभी भी सिराथू वासियों का सीष नहीं जुकेगा और मुझे भी विश्वास है कि सिराथू वासी मेरा भी सीष नहीं जुकने देंगे भाजबा का भी सीष नहीं जुकने देंगे, कमल खिलने में कोई समेश्या मुझे नजर नहीं आती है, लेकिन जब तक बंदान नहीं हो जाता, जब तक मदों की गिंती नहीं हो जाती है, तो चाहे किसी पार्टी का प्रत्यासी हो, चाहे निर्दली प्रत्यासी हो, वह चुना के लिए सुसासन चाहिए, सुरच्छा चाहिए, विकास चाहिए और भारती जनता पाटी सुसासन की, विकास की और 24 करोन लोगों के सुरच्छा की गारंटी है और समाजवादी पार्टी का गड़बंदन हो और चाहे आनने जो राजनितिक दल बने हैं अलग-अलग लेकिन वह अलग-अलग राजनितिक दल केशव प्रिसाद मौरे बीजेपी के सबसे बड़े पिछड़े नेता हैं बीजेपी को उमीद है कि मौरे सिराथू के सियासी संग्राम में जीत का पर्चम जरूर फहराएंगे पंजाब केशरी टीवी के लिए कौशामवी से अखलेश कुमार गौतम की रिपोर्ट के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद